Hello friends, welcome to Civil Construct, Civil Engineers and Construction Professionals Training Institute. Friends, मैंने आप लोगों को centerline drawings, foundation drawings and यह जो आप देख सकते हैं, यह step footing है, यह step footing को कैसे read करते हैं, यह आप लोगों को detail में बताया है friends, कि कैसे आप लोग यह study करेंगे, जो construction professionals training institute की जो series चालू है, how to read construction working drawings, तो इसमें आप लोगों ने यह दो parts में centerline drawing and foundation layout समझ चुके हैं, मैं आज जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं friends, how to decide excavation depth and width and length as per drawing, तो मैं आप लोगों को यह जो C10 column है, यह आप देख सकते हैं friends, यह जो C10 column है, इसको consider करके आप लोगों को बताने वाला हूं किस type से आप लोग side पे depth and length and width का excavation करेंगे, तो आप लोगों को foundation करने के लिए, आप लोगों को first जो step है, वो है excavation, and as a civil engineer, आप लोगों को कितनी depth का excavation करना है, and कितनी length and width में करना है, यह आप लोगों को समझना बहुत जादा जरूरी है, मैं friends, आप लोगों को यह जो c10 है, इसको consider करके बताने वाला हूं कि किस type से आप लोग depth and width decide करेंगे, friends, आप लोगों को यह जो c10 column है, यह आप लोगों का c10 column है friends, यह c10 column है, and इसकी जो pcc है, यह आप देख सकते हैं, यह जो pcc की length and width given है, drawing में, आप लोगों की length हो गई, यह आप लोगों की width हो गई, यह आप लोगों की width हो गई, यह drawing में given है friends, आप लोग देख सकते हैं, यह drawing में pcc given है, and depth of footing also is given, यह जो अप लोग अगर इसको section cut करेंगे, आप लोग x अगर section कट करते हैं, footing को section x, x में friends, आप लोग समझेंगे, यह जो है यह जो X के X आप लोग कट करेंगे तो इसमें जो steps बनेंगे यह आप देख सकते हैं friends मैं आप लोगों को बताऊं यह जो आप जब इसमें 3 steps है यह आप देख सकते हैं friends यह जो है यह 3 steps में drawing given है आप देख सकते हैं friends यह जो है यह आप लोगों का column है and column के साथ में यह जो है यह इस type से आप लोगों को section given है आप लोगों को यह जो section given है इसमें PCC given है 1,2,3 यह जो steps है 1,2,3 यह आप लोगों के 3 steps है and इसकी जो depth है यह आप देख सकते हैं यह जो depth है friends यह given है 1,2,7,5 1,2,7,5 and यह details आप लोगों को given है आप लोगों को इसके बाद आप लोगों को excavation करना है यह drawing consider करके जैसे कि आप लोग देख सकते हैं friends यह जो है यह drawing में आप लोगों को details मिल गई कि means आप लोगों का depth कितना है यह depth of footing कितनी है depth of footing and यह आप लोगों का plan है now you have to decide how much depth of excavation is needed on site आप लोग उसको decide करने के लिए आप लोगों को एक detail required है कि आप लोगों का जो ये ground level है ये कितने पर है तो suppose कि ये friends आप लोगों का जो ground level है ये जो ground level है ये ground level आप लोगों का 2 meter depth में है 200 mm depth है तो आप लोग ये जो है ये आप लोगों ने सबसे पहले 150 mm depth की PCC की है 150 mm की जो ये जो आप देख सकते हैं ये जो PCC है section में भी यहां पर required given reference 150 mm thick PCC M15 M is mixed and 15 grade of concrete तो आप लोगों ने यहां पर 150 mm depth of footing की है तो आप लोगों का total आप लोगों का जो 150 plus 1275 ये जो है 1425 यहां से ये जो depth है friends ये जो है ये आप लोगों की depth हो जाएगी 1425 and 1425 माइनस आप लोग अगर करेंगे 2 meter तो आप लोगों को 475 ये जो है ये 4575 ये जो है ये step column की height हो जाएगी step column आएगा ये आप लोगों का step column है and ये है आप लोगों का ground level आप लोगों को friends ये इसमें आप लोगों को ये समझना है ये step column and excavation अभी friends आप लोग जब working करते हैं आप जब ये PCC करेंगे तो ये PCC करने के लिए आप लोगों को एक proper आप लोगों को एक working space भी चाहिए आप लोग 2 meter depth में excavation करेंगे ground level से and ये जो PCC के लिए ये जो शटरिंग करेंगे आप लोग ये जो शटरिंग करेंगे friends ये जो hide की शटरिंग करेंगे तो ये शटरिंग करने के लिए आप लोगों को एक working space चाहिए तो वो working space के लिए generally अगर मैं working space बोलू आप लोगों को कम से कम 500 mm आप लोगों को working space चाहिए तो आप लोगों को यहाँ पे 500 mm जो है जादा आपको excavation करना पड़ेगा क्योंकि जो mystery होगे labor होगे आप लोगों को यह 500 mm जादा करना पड़ेगा तो आप लोगों को working space मिलेगा तो आप लोगों को यह जो 500 mm जादा जो space चाहिए यह शटरिंग करने के लिए चाहिए and material आप लोगों को लगाने के लिए fixing करने के लिए supporting करने के लिए distance चाहिए तो यह टाइप से आप लोगों की यह जो length होगी friends यह जो length हो जाएगी 3550 plus 500 mm plus 500 mm तो यह जो हो जाएगी width of excavation हो जाएगा width of excavation कितना हो जाएगा 4550 and length of excavation कितना हो जाएगा आप लोगों का 550 अलेड़ी है तो 550 प्लस 500 प्लस 500 so 6050 यह आप लोगों का length of excavation हो जाएगा and जो आप लोगों को depth है 2 meter है means आप लोगों को समझ में आ गया आप लोग C10 का excavation करने के लिए आप लोगों को 2 meter की depth आप लोगों को excavate करना पड़ेगा ground level से and जो length है आप लोगों को length and width आप लोगों को 450 multiply 6050 यह आप लोगों को excavation करना पड़ेगा तो आप लोगों को proper working space मिलेगा and यह आप लोग as per drawing आप लोग जो है site पे execute कर सकते हैं and यह आप लोगों को समझना पहुँच ज़्यादा जरूरी है इस type से friends आप लोग as a civil site engineer as a contractor आप लोगों को यह terminology समझनी होगी and आप लोगों को decide करना पड़ेगा length, width and depth of excavation so hopes of friends यह मेरा एक basic example था कि किस type से आप लोग site पे as per drawing अपने घर की अपने building की depth decide करेंगे and excavation आप लोग करेंगे and friends यह जो है step footing consider करके है यह आप देख सकते हैं यह step footing है आप लोगों को different types pad footing, pile foundation, raft foundation अगर raft foundation है friends तो यह जो पूरा area है यह पूरा area आप लोग एक साथ में excavation कर लेंगे यह depth में इस type से different different जो types है आप लोगों को as per drawing आप लोगों को execute करना है so hope so friends आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस type से आप लोग side पे excavation करेंगे footing का and आप लोग अगर friends यह सब वीडियो से कुछ सीखते हैं तो please मेरे चैनल को subscribe कीजिए अपने friends के साथ में share कीजिए and अगर आप लोगों को यह जो drawing है इसकी PDF फाइल चाहिए और autocad ड्राइंग चाहिए तो आप मुझे mail कीजिए मैं आप लोगों को forward कर दूँगा so thank you so much friends for watching this video अपने आप लोगों कीजिए